हलो गाइस तो कैसे हैं आप सब लोग तोभी मैं आपके सामने आ चुकू습니까आ गाइस बिग अपटेट लेकर यहां पे जेके सेशबी नह जो अपना कलेंडर जो है वो out कर लिया है टेंटेटिव कलेंडर जो है वो जेके SSB ने आउट किया लेकिन इसमें बड़ी बात है कि सिर्फ तीन एक्जाम के बारे में ही जेके SSB ने बताया इसे पहले मैं आपको बता दू कि अगर आप पूरे JNK के करंट अफेर जो हैं जुलाई 2023 तक करना चाहते हैं हमारे टेलिग्राम ग्रूप को जॉइन करें या चैनल पे जो हैं वो मिल जाएंगे सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट में जाएं सब कुछ वहाँ पे आपको देख जाएगा तो गाईज मैं आपको बता दू कि आपका एक्जाम कलेंडर जो है आउट हो चुका है जेके SSB ने अपने शो बारंब कर दिया है मतलब कि जेके SS ने एक्जाम लेना जो है वो शुरू कर दिया आपका पहला एक्जाम जो है जेके SSB के तरफ से 21 सेप्टेंबर को रखा गया जो कि जूनियर एसिस्टेंट का एक्जाम है उसके बाद दूसरा एक्जाम आपका 24 सेप्टेंबर को और तीसरा आपका 1 अक्तूबर को है और पर बात करें हम तो अभी अगर फा के और VLW के एक्जाम को रिलेटिड अगर चलें तो लास्ट डेट जो है वो कही गई थी कि 30 नवेंबर तक सारे एक्जाम जो है वो कंड़क्ट कर दिये जाएंगे जेके SSB के तो डेफिनेट है कि आपका एक्जाम जो है अक्तूबर में चला गया है फा और VLW को डेफिनेटली अक्तूबर में ये होना भी है अगर ये एक्जाम VLW और फा का अक्तूबर में नहीं होता तो काफी लेट हो जाएगा तो इसलिए फा और VLW के एक्जाम के अगर बात करें तो एक अक्तूबर तक अभी एक्जाम होने के कोई चांस नहीं है तो लगभग अगर बात करें 45 to 50 डेस तक एक्जाम नहीं होगा तो 45 से 50 दिन अभी आपके पास हैं जिसमें आप अच्छे से अपने जो कंसेप्ट से उनको गुरूम कर सकते हैं अच्छे से अपनी त्यारी कर सकते हैं और अच्छे से मोक टेस्ट जो हम वो लगा सकते हैं तो मैंने 30 डेस की स्ट्रेटेजी आपको बताई थी। तो यह आपको गिफ्ट ऑपर से कि 20 डेस लग भग आपको और मिल चुके हैं और यह 20 दिन जो है जो extra मिले हैं इसमें आप जो है 30 दिन में पूरा sleep उस खतम करने के बाद जो है extra mock test आप लगा सकते हैं तो अपनी कोशिच कीजिया का कि 10-15 mock test जो है up to exam जो है वो अच्छे से लगाएं ताकि आपकी examination की जो त्यारी है वो अच्छे से boost हो सके तो आई होप आपको ये चीज़े समझ आई होगी बाकी exam calendar JKSSB डाउट कर दिया है लेकिन आपका जो फा और VLW का exam date है वो अभी JKSSB के तरफ से आउट लही हुई है सिर्फ तीन exam के बारे में ही अभी JKSSB ने बताया तो आई होप चीज़े आपको clear हुई होगी तो बाकी मिलते है नेक्स्ट वीडियो के साथ कोई और update आता है तो उसके उपर बात करेंगे तब तक के लिए thank you guys